और आज ayodhya से बड़ी खबर आई, जहां पर ramlala की छोटी मूर्ति का भ्रमण मंदिर परिसर के अंदर करवाया गया। भ्रमण hawan kund कुटी में किया गया विराजित। जी हां, ramlala को साक्षी मानकर अनुष्ठान की शुरुआत हो चुकी है और आज परिसर के अंदर भ्रमण करवाया गया और उसके बाद ये डोली यहां पर स्थापित की गई है। 10 किलोग्राम की ये प्रतिमा जिसे आज परिसर के अंदर भ्रमण करवाया गया, hawan kund कुटी में इस वक्त विराजमान है ये प्रतिमा। ये सांकेतिक प्रतिमा है जो प्रतिमा राम मंदिर के अंदर स्थापित की जाएगी, जिसमें Pran Pratishtha होगा, उस प्रतिमा का वजन लगभग 200 किलोग्राम है। उतनी बड़ी प्रतिमा का भ्रमण करवाना आसान नहीं था, मुमकिन नहीं था। इस वजह से फैसला लिया गया कि एक छोटी प्रतिमा का भ्रमण करवाया जाए परिसर के अंदर। और वो तस्वीरें भी इस वक्त News18 पर हम आपको दिखा रहे हैं। मंदिर परिसर के अंदर ही भ्रमण करवाया गया है इस छोटी प्रतिमा का। बहुत ही खूबसूरत, देखिए बहुत ही खूबसूरत ये तस्वीर सामने आई है। बहुत ही खूबसूरत ये मुख ramlala का News18 आपको दिखा रहा है ये तस्वीर। अरुण ने ही इस प्रतिमा का भी निर्माण किया है, अरुण ने ही ये प्रतिमा बनाई है जो मंदिर परिसर के अंदर भ्रमण के बाद इस वक्त विराजमान है hawan kund कुटी में। डोली में, पालकी में बिठाकर पूरे मंदिर परिसर को में घुमाया गया ramlala को। और कलश में पानी भी आप देख सकते हैं। साथ-साथ पूरे मंदिर परिसर में भ्रमण के बाद इस वक्त hawan kund कुटी में ये प्रतिमा विराजमान की गई है। वहीं जो वो प्रतिमा, जो असल प्रतिमा है जिसमें Pran Pratishtha होनी है, वो कल गर्भगृह में विराजमान की जाएगी। तो News18 पर आपको श्याम रंग की ये मूर्ति भी हम दिखा रहे हैं, प्रतिमा दिखा रहे हैं। इस प्रतिमा का रंग भी श्याम है, जिन्होंने मुकुट धारण किया हुआ है और बहुत ही खूबसूरत आप वस्त्र देख रहे हैं। पूरे वस्त्र और मुकुट से, गहनों से सुसज्जित ramlala की ये वो मूर्ति है जिन्हें आज परिसर के अंदर भ्रमण करवाया गया।
और यहां रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए।
खबरों का सिलसिला जारी है।